Hello friends, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे बेसन की बर्फ़ी, जो कि बहुत इजीली बन जाती है, बहुत कम इंग्रेडिएंट इसमें यूज़ होते हैं और बहुत tasty भी होती है। तो इसको बनाने के लिए हमें क्या-क्या इंग्रेडिएंट चाहिए फटाफट से देख लेते हैं। तो सभी इंग्रेडिएंट मैं सेम कटोरी से नाप रही हूँ, आप देख लीजिए। तो सबसे पहले मैंने लिया है आधा कटोरी घी, मैंने देसी घी लिया है। साथ में मैंने लिया एक कटोरी शुगर। इसी कटोरी से मैंने दो कटोरी बेसन लिए हैं ये। साथ में लिए मैंने ड्राई फ्रूट्स में मैंने लिया है बादाम और मेलन सीड्स। आप जो चाहें वो ड्राई फ्रूट्स इसमें यूज़ कर सकते हैं। और मैंने लिया है ये इलायची का पाउडर, ग्री-, ग्रीन वाली इलायची है, इसको मैंने पाउडर बना लिया है। तो ये हम थे हमारे इंग्रेडिएंट्स। अब हमने कढ़ाई रख दी है गैस पर और एक हैवी बॉटम कढ़ाई आपको लेनी है, उसमें हमने डाल दिया है घी। अब हम इसमें डालेंगे दो कटोरी बेसन और अब हम इसको हमें भूनना है और हमें बहुत धीरे धीरे एकदम, उम, स्लो फ्लेम पे या फिर मीडियम फ्लेम पे बेसन, अ, बेसन को रोस्ट करना है। और बेसन भूनने में थोड़ा टाइम लगता है, तो आप इसमें बिल्कुल भी जल्दबाजी ना करें, पेशेंस के साथ इसको भूनें। जितने अच्छे से आप बेसन को भूनेंगे, जितनी धीमे आंच पे धीरे धीरे बेसन को भूनेंगे, आपकी बर्फ़ी उतनी ही tasty लगेगी। अगर आप जल्दबाजी करेंगे तो उसमें कच्चापन रह जाएगा और आपकी बर्फ़ी में उतना टेस्ट नहीं आएगा। तो जब आप बेसन को भून रहे होंगे तब आप धीरे-धीरे आप नोटिस करेंगे उसका कलर चेंज हो रहा है और बहुत अच्छी सी इसमें अच्छी सी खुशबू आ रही है। इसका बे-, मतलब बेसन भुनना शुरू हो गया। लगभग जब आधा बेसन भुन जाए, मिडिल स्टेज पे जा कर के आपको उसमें दो चम्मच सूजी हम ऐड कर देंगे। तो हमने दो चम्मच सूजी ऐड कर दी है, क्योंकि बेसन को भूनने में ज़्यादा टाइम लगता है, जबकि सूजी हमारी जल्दी भुन जाती है, इसलिए हमने सूजी को बीच में ऐड किया है। अब जब तक सूजी भुनेगी तब तक बेसन भी हमारा अच्छे से भुन जाएगा। और सूजी डालने से आपकी जो बर्फ़ी होती है बहुत ही दानेदार बनती है, बहुत अच्छा इसका टेस्ट आता है। और जब इसको काफ़ी देर तक आप भूनते रहेंगे इस तरह से, तो इसका कलर कुछ इस तरह का हो जाएगा और बेसन जो होगा वो आपका घी भी रिलीज़ कर देगा, तो थोड़ा सा हार्ड हो जाएगा। देखिए इस तरह का आपका टेक्सचर बेसन का हो जाना चाहिए। इसका मतलब बेसन हमारा कम्प्लीटली भुन चुका है। अब हम इस कढ़ाई को हटा देंगे और हम दूसरा एक पैन रख लेंगे। इसमें इसमें हम डाल देंगे एक कटोरी शुगर जो कि हमने ली थी शुरू में, और इसमें हम डाल देंगे आधा कटोरी पानी। इसमें बनानी है हमें चाशनी। अब हम, अ, इसको कंटिन्यूसली चलाते रहेंगे और तब तक चलाएंगे जब तक कि हमारी चीनी डिज़ोल्व ना हो जाए। इसके बाद हमने जो कार्डमम का पाउडर बना के रखा हुआ था इलायची का, वो इसमें डाल देंगे। इलायची का पाउडर आप चाशनी में डालिए, बहुत अच्छे से मिक्स हो जाती है और बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। हम चाशनी को चेक कर लेंगे दो से तीन मिनट उबलने के बाद, और ये लगभग एक तार की इसमें कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। आप देख रहे हैं एक तार बन पा रहा है। तो अब उसके बाद हम वापस जो बेसन वाली कढ़ाई है उसको गैस पे रख देंगे स्लो फ्लेम करके, और धीरे-धीरे उस चाशनी को हम बेसन में ऐड करेंगे। पूरी चाशनी एक साथ नहीं डालनी है, आपको हमेशा धीरे-धीरे करके दो या तीन इंस्टॉलमेंट में आप चाशनी को डालिए और उसको बेसन को लगातार चलाते रहिए।
ये देखिए, मैं, मैंने तीन बार में मैंने चाशनी को पूरा डाला था और लगातार बेसन को चलाना बहुत इंपॉर्टेंट है ताकि उसमें कोई भी लम्प्स ना पड़े और आपकी जो पेस्ट है, जो आपका बेसन का मिक्सचर है, वो एकदम इवनली बनेगा। तो इस तरह से आप लगातार इसको चलाते रहिए और काफ़ी देर तक थोड़ा सा आपको इसमें टाइम लगेगा और ये स्टेप बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप पहले जैसे कम कम पक, पका होगा ये तो इसकी जो आपकी बर्फ़ी होगी वो थोड़ी चिपचिपी हो जाएगी और अच्छे से सेट भी नहीं होगी। अगर ये ज़्यादा पक जाएगी तो आपकी बर्फ़ी हार्ड हो जाएगी, इसलिए इसको एकदम एग्जैक्ट पकाना बहुत ज़रूरी है। तो आप देख रहे होंगे कि ये बेसन है जो कढ़ाई छोड़ने लगा है, एक ये करछुली जो होती है आपकी जिससे आप चला रहे हैं उसके आसपास चिपकने लग जाएगा, पूरा एक एक डो जैसा बन जाएगा। कढ़ाई को बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है, इसका मतलब ये हमारा डो जो है लगभग रेडी हो चुका है। अब हम एक थाली ले लेंगे उस जिसमें हमें बर्फ़ी सेट करनी है, उसमें उसको हम ग्रीस कर लेंगे, जैसे कि हम चारों तरफ लगा देंगे अच्छे से। और इसके बाद हम इसमें डाल देंगे थोड़े से गार्निशिंग करने के लिए जो हमने ड्राई फ्रूट्स काटे हैं, मेलन सीड्स जो भी आप डालना चाहते हैं उसमें डाल दीजिए। उसके बाद आप इस मिक्सचर को पूरा जो एक बॉल जैसा बन जाएगा इसमें थाली में ट्रांसफ़र कर लीजिए। तो इसको ट्रांसफ़र करने के बाद आपको इसको अच्छे से स्प्रेड करना है पूरा एक इवनली। इसको आप गरम गरम में अच्छे से स्प्रेड कर लीजिए, क्योंकि ठंडा होने के बाद ये जमने लग जाता है तो इतनी जल्दी से अच्छे से स्प्रेड नहीं होगा। तो आप एक स्पून ले लीजिए, उसको अच्छे से चारों तरफ एक इवनली, क्योंकि हमें बर्फ़ी जमानी है तो उसका इवन होना बहुत ज़रूरी है। आप इस तरह से अच्छे से इसको सेट कर लीजिए। उसके बाद जो आपने ड्राई फ्रूट्स को कट करके रखा है उसमें सभी डाल दीजिए, मेलन सीड्स, ड्राई फ्रूट जो भी आप डालना चाहते हैं इसमें डाल दीजिए। और फिर से एक बार चम्मच से इसको प्रेस कर दीजिए ताकि सभी ड्राई फ्रूट्स जो है वो उसमें अच्छे से चिपक जाएं, ताकि जब बर्फ़ी को आप खाएंगे, कट करेंगे तो वो निकलेंगे नहीं। इसके बाद 15 से 20 मिनट के लिए हम इसको पहले सेट होने के लिए रख देंगे और जब ये, जब ये लगभग थोड़ी सी सेट हो जाएगी उस वक्त ही हम इसको कट कर लेंगे। इस वक्त कट करने में आपको बहुत अच्छे से कट हो जाती है क्योंकि ये थोड़ी थोड़ी सॉफ्ट होती है और बहुत अच्छे परफेक्ट पीसेस आपके कट हो जाते हैं। इसके बाद हम इसको एक या दो घंटे के लिए सेट होने रख देंगे। इसको सेट होने में दो घंटे में ये बहुत अच्छे से सेट हो जाती है। तो इसके बाद आप देखिए मैं आपको एक पीसेस कट करके निकाल के दिखा रही हूँ। बहुत ही अच्छे परफेक्ट पीसेस, क्योंकि हमने पहले ही काट लिए थे जब थोड़ी सी सॉफ्ट थी तो उस समय हमने काट लिए थे तो हमारे पीसेस भी अच्छे बने हैं। और इसको आप सर्व कर सकते हैं तुरंत, ये खाने के लिए आप सर्व दे सकते हैं, बिल्कुल रेडी है। और इसको आप चाहें तो आप इसको स्टोर करके भी रख सकते हैं पंद्रह से बीस दिनों के लिए, आराम से एयर टाइट कंटेनर में इसको स्टोर करके रख सकते हैं। बट आप इसको इतने दिन तक रख ही नहीं पाएंगे क्योंकि ये इतनी tasty बनी है कि आपके घर में सभी लोग इसे फटाफट से चट कर जाएंगे। तो फ्रेंड्स, मेरी रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और वीडियो को लाइक किए बिना बिल्कुल भी मत जाइएगा। तो friends, all for one channel की निशा जी ने मुझे बताया था कि आज उनकी दीदी की वेडिंग एनिवर्सरी है। तो भविका जी एंड परेश जी, आपको मेरी तरफ से, मेरे चैनल की तरफ से और निशा जी की तरफ से एनिवर्सरी की बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। Thank you.